Hello everyone, my name is Abhishek और आज की इस क्लास में हम लोग उपराष्ट्रपति से संबंधित जितने भी अनुच्छेद हैं उसको याद करेंगे ट्रिक के माध्यम से, ठीक है। देखिए, संबंधित जो अनुच्छेद हैं वो तिरसठ से लेकर सत्तर होंगे, यानी अनुच्छेद तिरसठ से लेकर सत्तर तक। याद कैसे करेंगे? तो ट्रिक है हमारी, उसका निकाल समय शनि, उसका निकाल समय शनि। दो तीन बार याद करिएगा, बोलिएगा। उपराष्ट्रपति से संबंधित ट्रिक का नाम है उसका निकाल समय शनि, उसका निकाल समय शनि। जब एक बार आपको ये याद हो जाएगा आप ट्रिक नहीं भूलोगे, ठीक है। उसका निकाल समय शनि। आर्टिकल तिरसठ से स्टार्ट करेंगे, सत्तर तक जाएंगे हम लोग, ठीक है। तो तिरसठ क्या कहता है, जो शॉर्ट ट्रिक है हम लोग ऐसे लिखते रहेंगे, उसका हो जाएगा निकाल से देखिए निकाल, समय का हो जाएगा आर्टिकल अड़सठ और शनि का हो जाएगा उनहत्तर का श और सत्तर का नी, ठीक है। कैसे देखिए, तिरसठ में हुआ है भारत का उपराष्ट्रपति, यानी ऊ से आ जाएगा उपराष्ट्रपति, ठीक है। चौसठ में है स, यानी राज्यसभा का सभापति, सभापति सभी को पता है उपराष्ट्रपति क्या होता है, राज्यसभा का सभापति होता है। का आर्टिकल पैंसठ में क्या है, का से कार्य, कार्य है, उपराष्ट्रपति का कार्य। नी से हो जाएगा आर्टिकल छाछठ में निर्वाचन, काल में आ जाएगा आर्टिकल सड़सठ से कार्यकाल, ठीक है। और समय हो जाएगा आर्टिकल अड़सठ में समय, समय मतलब पद की रिक्ति भरने हेतु समय, ठीक है, पद की रिक्ति भरने हेतु समय। उनहत्तर में देखिए श है, श से शपथ है, शपथ से संबंधित है, उपराष्ट्रपति के शपथ से संबंधित जो अनुच्छेद है वो है उनहत्तर, सिक्सटी नाइन। सत्तर देखिए नी आ रहा है, शनि वाला नी, तो आकस्मिकता में राष्ट्रपति के कर्तव्यों का निर्वहन, ठीक है। राष्ट्रपति मान लीजिए पद पर नहीं है तो उपराष्ट्रपति उसके कर्तव्यों का निर्वहन करेगा, उससे संबंधित क्या है आर्टिकल सत्तर, आर्टिकल सत्तर, ठीक है। तो ठीक है, एक बार फिर से देख लीजिएगा, उसका निकाल समय शनि। ये जो क्लासेस होंगी, बूस्टर क्लासेस होंगी, ये एकदम छोटी होंगी ताकि आपको बस आप चलते फिरते कभी भी इसको ओपन करके याद कर सकते हो जल्दी से, ठीक है। तो हमने डिस्कस किया क्या, कितने आर्टिकल्स देखें, 63 से आर्टिकल 70 तक के, किससे संबंधित है, उपराष्ट्रपति से, ठीक है। Thank you so much. उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर ज़रूर करिएगा, और अगर पहली बार आप देख रहे हो चैनल तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.